नम्मर वन चानल के नम्मर वन शो साज़िश में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्लाव साज़िश में आज बात इसराइल के उस आक्शन की जिसने हमास को मूध दिखाने लायक तक नहीं चोड़ाया गाजा पट्टी से कुछ ऐसी तस्वीरे आ रही हैं जिनको देख पाना इसमाईल हानिया के लिए बहुत मुश्किल है हमास के जिनातंकियों ने साथ अक्टूबर को इसराइल को घुटनों पर ला दिया था वो उनी को आज ऐसी सदा दे रहा है कि पूरी दुनिया कांप रही है वहीं इसराइल के एफोस ने अब गाजा पट्टी को नेस्तना बूत करने के बाद दक्षन लेबनान पर कॉपेट बॉंबिंग शुरू कर दिया अब हिजबुल्ला की अगर बात करें तो अगर हिजबुल्ला इस युद्ध में पूरी तरह नहीं कूदा तो इसराइल लेबनान को भी घुटनों पर लाने में देर नहीं करेगा इसरेल इंतकाम की आग में जल रहा है जो दर्द हमास ने साथ अक्टूबर को इसरेल को दिया अब वही दर्द कई सोग गुना करके इसरेल हमास को दी रहा है घाजा पट्टी से बेहत खतरनाक और दिल दहला देने वाली तज़्वीर सामने आने लगी है अब तक तो आपने सिर्फ यही देखा होगा कि घाजा पट्टी के अंदर इमारतें टूट रही है लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं लेकिन पहली बार घाजा पट्टी से आत्म समर्पन की तज़्वीरें सामने आ रही है आत्म समर्पन की तज़्वीर बहुत रिदय विदारक और बेचैन करने वाली है रूस और योक्रेन में युद्ध इस वक्त भी चल रहा है और पूरी दुनिया ने रूस और योक्रेन के बीच चल रहे युद्ध में भी आत्म समर्पन की तज़्वीर देखी है रूस और योक्रेन के युद्ध में लड़ने वाले फौजी अपने कपड़ों में ही आत्म समर्पन करते हुए देखे गए है लेकिन इस्रेल ने बहुत ही खतरनाक अंदाज में हमास के आत्म कपड़ों का आत्म समर्पन करवाया है दरसल फिलिस्तीन के तमाम न्यूज वेबसाइट और अकबार इस तरह के खपने चाप रहे हैं कि हमास के आत्म कपड़ों को निर्वस्त्र करके यानि बिना कपड़ों के आत्म समर्पन करवाया जा रहा है एक वीडियो भी पूरी दुनिया में वाइरल हो रहा है वीडियो में दिख रहा है कि हमास के आतंकवादी सैक्डों की संख्या में बिना कपड़ों के खड़े हैं और एक शक्स जिसके शरीप पर कपड़े नहीं है वो अपने हथियारों को हथियारों के डेर पर फेक रहा है यानि आत्म समर्पण कर रहा है गाज़ा पट्टी से आ रही इन तज़्वीरों ने पूरी दुनिया को चौखा दिया है गाज़ा पट्टी की हालत लगातार बिगड़ती जा रही है उसकी वज़ा बिलकुल साफ है दरसल अब गाज़ा पट्टी के लोगों को मदद नहीं मिल पा रही है युद्ध की वज़ा से किसी और भी वियोस्था को कायम करना एक चौनोती बन गया है फिलिस्तीन के कई अखबारों का दावा है कि गाज़ा पट्टी के 97 प्रतिशत घरों में राशन नहीं है 90 प्रतिशत लोग अब खाने के लिए दुनिया पर निर्वर हो चुके है हालात बहुत ज्यादा खराब हो चुके है और अब तक जानकारी के मताबिक करीब 18,000 लोग इस जंग में मारे जा चुके हैं लेकिन अब इस्रैल की आर्मी ने एक और नया आकड़ा पेश किया है इस्रैल की आर्मी ने दावा किया है कि इस्रैल की सेना ने अब तक 7,000 आतंक्वाधियों को मार गिरा है 7 अक्टूबर को जब इस्रैल के अंदर आतंक्वादी हमला हुआ था उस वक्त भी करीब 3000 हमास के आतंक्वादी इस्रैल में घुस गये थे इन में से बड़ी संचा में आतंक्वादी भागने में सफल रहे लेकिन करीब एक हजार आतंकवादी साथ अक्टूबर के बाग इस्रेल के अंदर इस्रेल की सेना के पलटवार में भी मारे गए थे बड़ी बात ये हैं कि अब लेबनान पर भी इस्रेल ने जबरदस्त बंबारी शुरू कर दी है फिलिस्तीन के समाचार पत्रों में और न्यूज वेबसाइट में ऐसे कई वीडियो दिखाये जा रहे हैं जिसमें कि लेबनान पर बंबारी की तस्वीरे शेयर की जा रही है तस्वीर देखकर साफ लग रहा है कि दक्षण लेबनान में इस्रेयल के द्वारा कार्पेट बॉमिंग की जा रही है दरसल पिछले हफते हेजबुल्ला की गोलिबारी में इस्रेयल का एक नागरिक मारा गया था उस एक मौत पर भी इस्रेयल की प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन याहू ने बेहद सक्त रुख अपनाते हुए एक बयान जारी किया था प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन याहू ने छेतावनी देते हुए कहा था कि अगर हेजबुल्ला इस्राइल पर हमला करने से बाज नहीं आया तो इस्राइल की सेना और इस्राइल की एर फोर्स लेबनान की राजधानी बेरूत को गाजा पट्टी और दक्षणी लेबनान को खान योनुस में बदल देंगे इस धमकी के बाद अब दक्षणी लेबनान में भी कार्पेट बॉमिंग शुरू हो चुकी है जो इस बात का संकेत है कि युद्ध लगातार भड़कता जा रहा है युद्ध के हालातों में अस्पताल चलाने का अनुभाव रखने वाले एक ब्रिटिश मूल के डॉक्टर में ये कहा है कि घाजा पट्टी में हालात एराक युद्ध से भी जादा बदतर नजर आ रहे हैं उन्होंने इसकी तोलना एक सुनामी से की है कि आफ तोलना पॉक्का फ्रेजा तोलना व्सी तोलना अच्षाे बेस्ट्टा है उलोगण के युद्ध प्रिख प्रड़ श्यादा प्राव बदतरू के बारीप थाट व्युद आपा बदतरूशना प्रिशे लिए अंच्टी है दूसरी तरफ अव इस्रेयल और हमास की जंग तीसरे महीने में प्रविश कर चुकी है और इस तीसरे महीने में भी इस्रेयल फिलिस्तीन के लोगों को राहत देने के लिए जरा भी तयार नहीं है पहले इस्रेयल ने उत्तर गाजा के पूरे इलाके पर जबरदस्त बंबारी की है और अब इस्रेयल दक्षुने गाजा में भी रफा क्रॉसिंग और खान योनस पर भायंकर बंबारी कर रहा है हालात ऐसे बन गए हैं कि गाजा पट्टी के बहुत सारे नागरेक एक ही महीने में दूसरी बार विस्तापन का शिकार हो रहे लेकिन इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक कहानिया गाजा पट्टी के वो लोग सुन रहे हैं जो इस्रेयल की आर्मी की हिरासत में रहे इस्रेयल के एक बड़े अखबार ने कुछ बेहद आपती जनक तस्वीरें प्रकाशित की थी इन तस्वीरों में दिखाया गया था कि फिलस्तीन के लोगों को निर्वस्त्र करके यानि बिना कपड़ों के खुले मैदान में बैठा दिया गया है यहां तक कि कुछ ऐसी तस्वीरें भी सामने आई जिसमें की सड़कों पर घाजा पटी के लोगों को निर्वस्त्र करके बिठाया किया था अब इसरेल का दावा है कि ये लोग हमास के आधनफ़ादी हैं जबकि फिलस्तीन के अख़बार दावा कर रहे हैं कि ये लोग आम नागरेक हैं का दोना आई लिसनाग झाल द्लिए लुँ इ cheapest? अघ लुग मया बimate हैं उसले का इसकी हैं जा हम Training के वोग फैंन के वोगों कांब जो काने हीं का तुध झाल अपति तरोना है वो स क MICHAEL, अ सम्य है वित फ्जूदू की वाnin ए पना संगू कि अ उले वर वहाल और लूट उनवाल मैं भवाल की التवान उति पुफ़ाला, वे है को मैं से घुल酒, क्ण़ी। तब तर दो पा ale State, पॉरान कümा अमान, मुजर्मीन इस पर इसरेल की प्रधान मंतरी बेनमीन नेतनियाहू ने एक बयान दिया उन्होंने कहा कि अमेरिका ने युद्ध खत्म करने के प्रस्ताओ को खारिश करने के लिए वीटो का इस्तेमाल कर सही फैसला किया है दूसरे देशों को बेज बात पर विचार करना चाहिए कि अगर युद्ध रुख जाएगा तो हमास को पूरी तरह से खत्म करना मुश्किल होगा दूसरी तरफ दुनिया एक और संकट में गिरती भी नजर आ रही है यमन का चरमपंथी संगचन होती जिसका की यमन के एक बड़े इलाखे पर कबज़ा भी है अब लगातार ओगर होता जा रहा है हूती अब लाल सागर को जाम करने की योजना बना रहा है दूनिया के इस नक्षे को देखिए इसमें लाल सागर की लोकेशन बेह दहम है इससे पहले भी हूती संगचन ने अपनी ताकत को समंदर में उस वक्त दिखाया था जब उसने पानी के एक जहाज पर बहुत आसानी से अपने लड़ाकों के माध्यम से कबज़ा कर लिया था लेकिन अब हूती की ये धमकी है कि इसरैली ने अगर दूसरे भी किसी देश का पानी का जहाज लाल सागर से होकर गुज़रेगा तो वो उस पर कबज़ा कर सकते हैं और लाल सागर का रास्ता रोक सकते हैं धमक्यों ने प्रिटन, फ्रांस और अमेरिका जैसे देशों की चिंता को बढ़ा दिया इसरैल युद में AI यानि Artificial Intelligence की एंट्री अब हो चुकी है इसरैल ने हम आज के किलाफ AI सिस्टिम लॉंच कर दिया है इस सिस्टिम से हमले और तेज होंगे साथी इसरैल के सेने की जान जाने के संभावना भी ना के बराबर हो जाएगा AI सिस्टिम इतना पावरफुल है कि इससे इसरैल युद की दशा और दिशा दोनों बदन चाहेगा हमेशा के लिए बदल गई युद्ध की तकनी इसरैल ने कर दिया युद्ध में AI का इस्तिमार एक दिन में AI हमास पर करेगा सौ हमले बिना नुकसान AI से बरबादी वाली गैरंटी AI मतलब Artificial Intelligence कहीं भी किसी भी वर वो जानकारी जो आपको जीत की सौ फीजदी गैरंटी देती है वो तकनी जिसने परंपरागत युद्ध को बदल दिया जिसने युद्ध का पूरा रिजल्ट बदल दिया उधार सामने है पुतिन के जनरलों ने 72 घंटे में युउक्रेन विजय का प्लैन बना है लेकिन फस गया सिर्फ 40 से 45 किलोमीटर लंबी और 6 से 10 किलोमीटर चौड़ी घाज़ा पट्टी में इस्रेल घुसा और अब तक फसा हुआ है कागस और समी दोनों पर रूस युक्रेन से और इस्रेल हमास के बीच शक्ति की कोई तुलना नहीं है रूस और इस्रेल दुनिया के सबसे उन्नत तक्नीक के हत्यारों का प्रोडक्शन करने वाले देश है लेकिन फिर भी फसे हुए है क्यों? क्योंकि युद्ध की दशा बदल गई है क्योंकि युद्ध काम मुक्ष हत्यार ही बदल गया युद्ध में आर्टिफीशल इंटेलिजन्स के एंट्री हो गई इस्रेल युद्ध में ए आई ने कैसे कोहराम मचा दिया है कैसे बिना बड़े नुक्सान के ए आई के इस्तिमाल से निशाना ज्यादा लग रहा है सठीक लग रहा है और तबाही भी जादा हो रही है यही नहीं जबानों की मौत का डर भी खत्म होता जा रहा है इतिहास में इस्रेल युद्ध ए आई के इस्तिमाल के लिए याद किया जाएगा ए आई के इस्तिमाल से क्या फाइदा हो रहा है और भविश्य में कैसे ये संकट बन सकता है, दोनों पक्षों को विस्तार में समझेंगे, क्योंकि आर्टिफीशल इंटेलिजन से एक ऐसी तक्नीक है, जो अब धीव विकास की अवस्था में है। आगे आपको इस्रेल की यहा लोम योनिट के बारे में बताएंगे, जिसने हमास की सोरंगों के जीतरे उड़ा दिये हैं। हब सोरा मतलब हिब्रो में दा जस्पल होता है। बताया जा रहा है कि इस सिस्टम का उपियोग इसरेली सेना ने शुरू कर दिया है, जिससे वो और ज्यादा हमले कर सकेगी और साथ हमास की सक्रिय लड़ाकों को भी खोच कर मरने वाले संभावित नागरिकों की संख्या को अभी पहले से ही अनुमान लगा सकेगी। इस सिस्टम का इस्तिमाल बंबारी, निशाने चुन में हमास के ठिकानों का पता लगाने के लिए किया जाता है। लेकिन याद रखना बहुत जरूरी है कि इसका इस्तिमाल सिर्थ दुश्मन के खिलाप नहीं, पूरी मानवता के खिलाप भी हो सकता है। ये अत्याधुनिक तक्नीक की मशीने मैसाईलों से भी जादा खतरनाक साबित होती है। अगर इनका निशाना चूप जाए, इन तक रूस से ज्यादा योकरेन को पसंदा है। खतरना और ज्यादा तबाही वाला बना दिया है। इसके कुछ फाइदों को देखिए, इसके बार दिखाएंगे कि इसका नुकसान किस लेवल का हो सकता है। आईडियेफ की हब सोरा प्रणाली भी इसी तरह काम करती है। आपने नोटिस किया होगा कि 7 अक्तूबर के बाद से इसरेली सेना की मौत की अब तक कितनी खबरे आई है। इसरेल बिलकुल सावधानी से बिना जवानों को कोई जंग जीतना चाटा है। और इसके लिए उसके पास विकल्प है तकनीक। नीक, हब सोरा ने इसरेली डिफेंस फोर्स का काम आसान कर दिया है। जमीन पर सेना के पास अब हमास की वो जानकारियां पहुँच रही हैं जो आईने में दिखा देती हैं कि दुश्मन की लोकेशन क्या है, दुश्मन कितने हैं, उनकी पास हथियार कितने हैं, कैसे हैं, हर सेना को ऐसे हथियार की जरूरत होती है, लेकिन पूरी दुनिया एतनी उननत नहीं है, और दूसरी बात ये भी, कि AI सिस्टम युद के समय खतरनाग गलत फहमी पैदा करने या दोशप्रचार में योगदान दे सकता है, ये सिस्टम मशीनों के सुझाव पर भरूसा करने कि मानुविय प्रवृत्ति को बढ़ा सकता है, अब सोरा सिस्टम से बात सामने आई है कि कि किसी AI सिस्टम की सीमाएं सुपष्ट नहीं हो सकती, मतलब तय नहीं हो सकती, इसलिए AI का उपयोग इस आधार पर उचित है कि ये बड़ी मात्रा में डेटा की द्याख्या कर सकता है, इसे रेफॉर्म यानि संशोदित कर सकता है, लेकिन युद्ध में जहां सीमा तय होती है, वहां सीमा नहीं समझने वाले हथियार का इस्तिमाल बहुत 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 खतरनाक हो जाता है 2021 में इसरेल ने घाजा में फिलस्तिनियों की खिलाफ अपने जवावी का रवाई में ऑपरेशन गार्डियन्स ओफ दा वॉल शुरू किया था, 11 दिनों की लड़ाई को पहले AI युद्ध के नाम से भी जाना जाता है, AI टूल्स से लिए गए डेटा का इस्तिमाल घाजा मे टार्गेट को हिट करने के लिए किया गया था, इसरेल तक्नीक में महारत रखता है, इसरेल का AIR डिफेंस सिस्टम आयरन डोम 7 अक्तूबर को हमास हमले के दोरान नाकाम रहा, लेकिन इससे इसरेल की सुरक्षब व्योस्ता की बखिया ओघड जाने के तौर पर नहीं लिया जा सकता, इसरेल के पास अमेरिका वाला पेट्रियर डिफेंस सिस्टम भी है, और सबसे बड़ी बात कि इसरेल की साथ अमेरिका खड़ा है, संयुक्त राष्ट में वीचों के साथ, लेकिन समस्या ये है कि इसरेल साथ अक्तूबर से दिसंबर आ गया, लेकिन इसरेल घाज हमास ने घाजा में जमीन के अंदर कई सुरंगे बनाई है इन सुरंगों को इसराइल मेट्रो कहता है इसराइल ने दावा किया था कि उसने अल शिफा अस्पताल के नीचे हमास की सुरंगे फोची है इन सुरंगों का जाल पूरे घाजा में करीब 500 किलोमेटर में फैला है लहाजा इसे हमेशा के लिए नश्ट करने का काम आसान नहीं है AI के साथ ही इस्रेल ने हमास की सुरंगों को मिठी में मिलाने के लिए अपनी यालोम यूनिट को तैनात किया है यालोम यूनिट हमास की सुरंगों को खोज रही है और उने नश्ट कर रही है हिब्रो भाषा में यालोम शब्द का अर्थ हीरा होता है इस नाम से ही यूनिट अपनी विशेशता बताती है इस यूनिट के स्थापना 1995 में होई थी 2014 के खाजा यूर्द के बाद इस ने इस यूनिट को बढ़ा कर लगभग दोगोना कर दिया है जिसे इसरैली ऑपरेशन प्रोटेक्टिव एज के रूप में जाना जाता है यालोम ने ऑपरेशन प्रोटेक्टिव एज में एहम भूमी का निभाई है इसरैल का अस्तित उसके डिफर्ट सिस्टम यानि सुरक्षा तंद परटेका है आरेशन डोम को 7 अक्टूबर को हमास ने कंफ्यूज कर दिया था और 1400 लोगों की मौत हो गए लेकिन उसका नतीजा पूरा फिलिस्तीन भुगत रहा है अब तक 17,000 से जादा फिलिस्तीनी मारे गए है इन में महिलाएं हैं, बच्ची हैं जो जाहिर तोर पर हमास जैसे संगटन के सदस से नहीं थे हमास के पास तो ज्यादा से जादा 30 से 40,000 लड़ाके होने कानुमान लगाया जाता है मतलब इस्रेल AI का सीमित तोर पर इस्तिमाल कर इस्रेल इरान जैसे बड़े देशों को मेसेज दे रहा है कि उससे पंगा नहीं ले, वरना इरान के पास कामिकाजे जैसे घातक ड्रोन है तो इस्रेल के पास आडिफीशिल इंटेलिजन्स वाला इंपोट है जिसका इस्तिमाल इस्रेल बिना सैनिकों को तेरान भेजे, तेल अवीब में बैठे बैठे कर सकता है इस्रेल के पास आधुने खतियार भी है और तेज खुफिया एजेंटों का जाल भी मौजूद है इस खुफिया जानकारी के अधार पर इस्रेली डिफेंस फोर्स साथ अक्टूबर के मास्टर माइंड याया सेनवार की तलाश खान योनुस में कर रही है जिन सुरंगों को खत्म करने के लिए इस्रेल ने अपनी यालोंग यूनिट को तैनात किया है उन सुरंगों में से ही एक में छिपा बैठा है याया सेनवार आइडियाफ खान योनुस में लगातार छापे मारी कर रही है इस्रेल के रक्षा मंतरी यो गैलेंट ने कहा है कि इस्रेली सेना याया सेनवार को ढूंड कर मार डालेगी टाइमस ओफ इस्रेल के मताब़ याया सेनवार लडाई के शुरवात में दक्षन की ओर जा रहे है एक काफिले में छिपकर उत्तरी घाजा से कहीं भाग गया है रिपोर्ट में कहा गया है कि सेनवार घाजा शहर से भाग गया और दक्षन गाजा के खान योनिस की ओर चला गया है रिपोर्ट के मताबिक इस्रेली सेनाएं मान रही है कि सेनवार अभी भी खान योनिस में है या इसके नीचे से गोज़रने वाले सुरंगों में से एक में है इस्माइल हानिया हो या याया सेनवार या फिर मुहम्मद डाइफ, हमास का कोई भी नेता हो, कमांडर हो या लडाका हो इस्रैली सेना हर एक को चुन चुन कर ठिकाने लगाने के लिए हमले कर रही है इस हमले में इस्रैली सेना के पास उन्नत हथियार भी है और दुनिया की सबसे तेज सिस्टम आर्टिफिशल इंटेलिजन्स भी चीन के नेता और बड़े-बड़े मंत्री बहुत बड़े खत्रे में पड़ गए है अमेरिका और ब्रिटेन के मीडिया ने दावा किया कि चीन के पूर विदेश मंत्री किन गैंग को जान से मार दिया गया चीन के पूर विदेश मंत्री छे महीने से गायब थी हैरत इस बात पर है कि ऐसे कई केसिज चीन के राश्पती शी जिंपिंग गिरते हुए नजर आ रहे है क्या सतर साल के शी जिंपिंग अपने मंत्रियों और जन्रलों के गिलर बन चुके हैं चीन के राश्पती शी जिंपिंग पर इस वक्त पूरी दुनिया के नजर है खबर है कि अमेरिका और पशिमी देशों को खोफिया इंपूट मे ले है कि शी जिन्पिंग इस वक्त चीन के अंदर खोफिया तरीके से अपने मंत्रियों और सेना के जनरलों को चुन-चुन कर जान से मरवा रहे हैं ये चीन के ऐसे बड़े और दमदार मंत्री थे जहने जान से मारना वाकई बहुत बड़ी खबर बन चुकी है लेकिन सवाल उड़ता है कि आखिर चीन के राश्रबती शी जिन्पिंपर ये आरोप क्यों लग रहे हैं कि उन्होंने चीन के पूरो विदेश मंत्री किन गैंग को जान से मरवाया है सवाल ये भी है कि चीन को ऐसी ज़रूरत क्या पड़ी है क्यों उसने अपने देश के पूरो रक्षा मंतरी ली, शांगफू और कई टॉप जनरों को खुफिया तरीके से मरबा दिया है क्या चीन, अमेरिका और योरोपी अदेशों के किसी गहरी साजिश का शिकार हो चुका है या फिर रूस ने चीन को कुछ ऐसे खुफिया इंपुट दिये हैं, जो चीन में CIA की गहरी जासूसी और एजेंटों से जुड़े है क्या ऐसा संभाव है कि चीन के मंतरी और सेना के जनरल, अमेरिका और ब्रिटन के जासूस और खुफिया एजेंट बन चुके हैं इन हर सवालों का जवाब हम आपको आके देंगे, लेकिन पहले ये जान लीजिए कि चीन के पूरु विदेश मंतरी किन गैंग को जान से मारने का दावा क्यूं किया जा रहा है चीन का एटम भम चूरी, जिन पिंग के मंतरी निकले गत्धार चीन में पिछले तीन महीनों से कुछ ऐसा हो रहा है जिसने राश्रपती शी जिन पिंग के होश उड़ा दिये है पहले आप ये जान लीजिए कि अब तक शी जिन पिंग के इशारे पर चीन के किन टॉप मंतरी और जनरलों को मारा गया है फिर हम आपको चीन के पूरो विदेश मंतरी, रक्षा मंतरी और चीनी सेना में रॉकेट फोर्स के जनरल को मारे जाने के दावे के पीछे का सीक्रिट बताएंगे अमेरिका और ब्रिटिश मीडिया के रिपोर्ट पर अगर यखीन करें तो 57 साल के चीन के पूरो विदेश मंतरी किन गैंग को जान से मार दिया गया है चीन के पूरो विदेश मंतरी 6 महीने से गायब थे रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि राश्रबती शी जिनपिंग ने धोखे की चलते किन गैंग की हत्या करवा दिये रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने किन गैंग को यातना देकर उन्हें मौत के गाट उतार दिया है जून दो हजार तेईस के बाद से किन गैंग चीन में रहसिमई तरीके से गायब हो गये थे चीन के दो अधिकारियों के हवाले से बश्चिमी देशों के रिपोर्ट में दावा किया गया है किन गैंग की जुलाई में ही बीजिंग के एक मिलिटरी अस्पताल में मौत हो गई थे जिन पिंग के करीबी पूरो विदेश मंतरी किन गैंग का खोफिया तरीके से मारा जाना चीन में बहुत बड़े बवंडर का संकेत कर रहा है अब आप ये भी जान लीजे कि शी जिन पिंग के इशारे पर चीन में और कौन से बड़े मंतरी और जनरल मारे गए है 65 साल के पूरो रक्षा मंतरी ली शांग्फू को जान से मारने की भी खबर है दाबा किया गया है कि चीन के पूरो रक्षा मंत्री ली शांगपू बशिम देशों की खोफिया एजेंसियों से जुड़े थे जिसके खबर लगते ही उन्हें भी शी जिन्पिंग के आदेश पर जान से मार दिया गया है अब सवाल उड़ता है कि चीन के राशबती शी जिन्पिंग ने पूरो विदेश मंत्री और पूरो मंत्री को जान से क्यों मर वाया है जरह ये भी जान लीजे विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री के हत्या मंत्री किलर बने शी जिन्पिंग दुनिया के ताकतवर देशों में शामिल चीन ने इस साल की शुरवात में विदेश मंत्रे किन गैंग और पूरो रक्षा मंत्री ली शांग्फू को उनके पद से बरखास्त कर दिया था चीन के दोनों टॉप मंत्रियों को क्यों जान से मारा गया है इसके पीछे ऐसी वज़ा बताई गई है जिसे आप सुनकर हैरान रह जाएंगे अमेरिका और ब्रिटिश मीडिया के दावों के मताविक चीन के पूरो विदेश मंत्री किन गैंग और पूरो रक्षा मंत्री ली शांग्फू पर आरोब था कि इन्होंने अमेरिका को चीन के नियूक्लियर सीक्रेट बेचे हैं जिसके चलते इनकी हत्या की गई है अब सवाल उड़ता है कि चीन के दो टॉप मंत्री अमेरिका से जुड़े हैं इसके खबर शी जिन्पिंग को किस ने दी जरा ये भी जान लीजे चीन का एटम बमचोरी जिन्पिंग के मंत्री निकले गद्दा चीन के परमाणू हत्यार और उससे जुड़ी जासूसी की जानकारी छे महीने पहले शी जिन्पिंग को मिल गई थी दावा किया जा रहा है कि चीन के जिगरी यार रोस ने चीन को आगाख किया है कि उसके टॉप दो मंत्री और जनरल अमेरिका को चीन के परमाडू हथियारों और प्लैन की जानकारी दे रहे हैं। कुछ रेपोर्ट के मुदाबिक चीन के पूरो विदेश मंत्री किन गैंग और पूरो रक्षा मंत्री ली शांगफू पर चीन के न्यूकलियर सीक्रिट्स बेचने का आरोब था। चीन के अधिकारियों के हवाले से रेपोर्ट में दावा किया गया है किन गैंग के साथ पूरो रक्षा मंत्री ली शांगफू जुड़े थे। हफ्तों से गायब बताए जा रहे हैं। खबरें तो यहां तक आ रहे हैं कि चीनी सेना के कई टॉप जनरों को भी जिन पिंग ने गायब करवा दिया है। अभी यह पता नहीं चला है कि वो जिन्दा हैं या मारे गए हैं। कुल मिलाकर चीन में शी जिन पिंग के तांडों ने हाहा कार मचा दिया है। अब देखना होगा कि चीन में आने वाले दिनों में और कौन-कौन से मंत्री और जनरों गायब होते हैं। या फिर मारे जाते हैं। सुकदेव गोगामेडी मर्दर केस में गिरफतार दोनों आरोपियों ने ऐसे खुलासे किया कि पुलिस के होश फाकता है। दावा किया जा रहा है कि सुकदेव की हत्या में आठ से ज्यादा मास्चमाइन हैं। जिन्होंने मिलकर हत्या को अंजान दिया। इस मर्दर के बाद इन्वेस्टिगेशन ऐसे मौड़ पर अटक गई है जहां कई बड़े नाम सामने आ सकते हैं। हत्यारे घिरफ्तार, खोला, मौडर का राज। पांच दिसम्बर दो हजार देश को सुकदेव को नौ गोलिया मारी गए और उनकी मौत हो गए। CCTV में कया दो हध्यारों के अलावा सुकदेव हध्यागान में कितने लोग शामिल हैं। इसका खुलासा होना शुरू हो चुका है। वेहिकल उपलब कराया गया। ये सारे चीज़ जो शूटर्स, मौकेपे ते उसको पकड़ने के पहले ही हमने क्रा किया था। अभी ये तो प्रदम चरन हो गया। अभी जितना काम हो गया ये केवल प्रदम चरन है। जो mastermind है, जो conspirator, main conspirator है, उन तक जाल विछा रखा है, तो हमारा next जो सरण है, इस पूरा एपिसोड को जिस तरह तयार किया, उन तक पहुंचे हैं और उनको कानून के सामने लाने का है। जो हत्या के आरोपियों से जानकारी मिली है, उस हिसाब से कितने लोग सुकदेव, मोर्डर तिव्लानी और हत्या में शामिल है। हत्या करने के आरोप में गिरफटार हुआ है। वहीं हत्या के आरोपियों की भागने में मदद करने वाले उधम सिंग को भी पोलिस में गिरफटार कर लिया है। SIT के पास एक अहम सूचना आ गया कि मुल्जमान डीडवाना में देखा गया है। उस सूचना को और डेवलप किया और हमारा स्पेशल टीम जो है उनको कुछ मुखबीरों से कुछ सूचना मिला जो इनको आगे प्रोटेक्शन दे रहा है। तो जो मुल्जमान को पकडने के साथ-साथ हमारा टीम्स यहां जेपूर शहर में। जेपूर शाहर के अंदर इसको कैसे फसिलिटेशन किया, कैसे सुविधाय दिया, कौन-कौन इसमें शामिल थे, क्या-क्या सुविधाय दिया, कहां उसको रुखवाया, कहां उसको खाना खिलाया, ये सारे चीज़ भी इन्वेस्टिगेट कर रहा था, तो उसमें भी जो वेक पर वो हर्याना से दो शूटरों से तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इन शूटरों को दिल्ली पुलिस और राजस्थान पुलिस के संयुक्त अभियान के दौरान बेर शाम चंडीगड के एक होटल से गिरफ्तार किया गया है। पुलिस से मिली जानकारी के मताबिक चंडीगड के कमल पैलेस में दोनों आरूपी रोके थी। नियूज एटीन की टीन उस कमरे में पहुचे। क्या कुछ जानकारी हमें उस होटल से मिली जिसे हम आपको दिखाने जा रहे हैं। सुचना पर पुलिस ने चंडीगड में इसी पैलेस में धावा बोला और तीन आरूपियों को यहीं से काबू किया है। और यहां पर आके जो मैनेजर है उनको अपने आईडी प्रूफ दिये आईडी प्रूफ देने के बाद हाला कि आईडी प्रूफ भी जो बताया जा रहा है कि आईडी प्रूफ भी फेक हैं। दुखबीर के नाम से जसबीर और दविंदर तीन नाम से आईडी प्रूफ दिये गए हैं 105 नंबर कमरा उनको दिया गया था 105 नंबर कमरा ये वही रूम है जहां पर वो आए और आकर उन्होंने यहां पर फ्रेश हुए और करीब आदा घंटा यहां पर रुके श्यापुर में मुडर दोबाई का मिला कनेक्शन सुखदेव सिंघ हत्याकांट की कड़िया एक से दूसरे और दूसरे से तीसरे तक जुर्ती जा रही हैं इस पूरे हत्याकांट को कैसे अन्जाम दिया गया पहले ये जान लीजे सुखदेव कोगा मेरी हत्याकान का मेन मास्टर माइंड विदेश में बैठा राजस्थान का कोख्याद गैंग्स्टर रोहित गोदारा है रोहित गोधारा में सुखदेव के हत्या के लिए शूटर अरेंज करने के जम्यदारी अपने राइट हैंड मैन विरेंधर चारण पुदी विरेंधर चारण के साथ रोहित राठ्वड रेब के केस में अजमेर जेल में बन था रोहित ने पूश्टाच में बताया कि उसके उपर रेब का केस दर्ज था जिसमें सोगदेव उसके खिलाफ पैर भी कर रहा था जिससे वो सोगदेव से गुस्से में था रोहित के गुस्से का फायदा विरेंद्र चारण ने उठाया और सोगदेव के हत्या के लिए रोहित को तयार किया नितिन फौजी भी जेल में रहने के दौरान विरेंद्र चारण से मिला नितिन विदेश जाना चाता था विरेंद्र चारण ने नितिन को विदेश सेटल होने का भरोसा दिया हत्याखान के लिए दोनों शूटर तैयार हो है दोनों शूटरों को हत्यार के साथ जयापुर भेजा गया जहां उन्होंने सुखदेव की हत्या की सुखदेव सिंगोगा मेडी मॉडर केस में अब तक पांच किरदार सामने आ चुके हैं इन पांचों किरदारों का आपस में घया कनेक्शन है ये भी जान लीजे पांच दिसंबर को सुखदेव सिंगोगा मेडी की हत्या जिस वक्त होई उस वक्त कमरे में कितने शूटर थे और कितने हत्या के मास्टर माइंड जरा इसे समझ ले CCTV फोटिज में साफ देखा जा सकता है कि सुखदेव सिंग पर रोहितरा ठोड और नितिन फौजी ने ताबर थोड फारिंग की उस वक्त तीसरा शूटर भी मौके पर मौझूद था पोलिस के मताबिक वो शूटर था नवीन शेखावत जिसने सुखदेव सिंग के घर की 10 दिन पहले रेकी की थी नवीन शेखावत ही वो तीसरा शूटर था जिसे सुखदेव सिंग पर गोली चलानी थी जिसका नाम है विरेंद्र चार हम आपको बता दें सुकदेव की हत्या के खुश देर बाद लॉरेंस विश्णुई गिरो से जोड़े गैंस्टर रोहित गुदारा ने हत्या की जिम्यदारी ली थी जबकि पंजाब के बतेंडा में केंद्रिय जेल में बंद संपत नहरा पर भी सुकदेव सिंगोगा मेडी के हत्या की साजेश रचने का आरोप है कुल मिलाकर सुकदेव सिंगोगा मेडी हत्या कांड में अब तक आठ बड़े नाम सामने आ चुके हैं सुकदेव सिंग के मर्डर के लिए दो नहीं बलकी तीन शूटर मौके पर मौझोद थे जिसमें तीसरा शूटर नवीन शेखावत मौके पर ही मारा गया दिल्ली इस्थित क्राइम ब्रांच के दाफ्तर में दोनों शूटर से कड़ी पूश्ताच में बता चला है गोगा मेडी के हत्या की साज़ेश उनके मर्डर से करीब एक हफ़ते पहले रची गई थी मौके तक नवीन शेखावत ने पूरी रेकी की थी शूटर्स ने बड़ा खुलासा करते हुए बताया कि नवीन शेखावत भी उनके साथ है सत्या की साज़िश में शामिल था नवीन शेखावत को गोली इसलिए मारे गई क्योंकि फारिंग के वक्त वो डर गया था उसके बारे में भी हम जांच परताल किया उससे भी कुछ क्लूस मिला ये सारे मिलाके हमें एक डायरेक्शन मिल गया कि किस तरफ कैसे गया तो हमारे सारे टीम है पांस तारिक से ही इन मुलजिमान को दस्तियाब करने का कार्य में लेगे हुए थे शूटर गोगा मेडी के हत्या के बाद रोहित गोदारा के करीबी सयोगी विरेंद्र चारण के साथ लगातार संपर्क में थे जिसका नाम कई आपराधिक मामलों में भी था शूटरों की हालिया लोकेशन का बता उनकी मुबाइल फोन से लगाया गया क्योंकि वो भागने के दौरा विरेंद्र चारण को कॉल कर रही थे शूटरों ने पुलिस को बताया है कि वो पहले ट्रेन से हिसार गया और फिर उधम सिंग के साथ मना ली गया वो एक दिन के लिए मंडी में भी रुके मंडी से तीनों लोग चंडिगाड है जहां उन्हें पकड़ लिया गया आठ तारिक को हमें सपष्ट उनका लोकेशन के बारे में रियल टाइम का सूचना मिल गया और उसके फल स्वरूब कल्श नव तारिक को जो दो शूटर्स थे और उनको जो व्यवस्ता करा रहा था लोजिस्टिकल एजिस्टेंस दे रहा था उनको हम चंडिगाड सेक्टर 22 में एक होटेल के बार से दस्तियाप किया है और उनको अभी राजस्ता लाया गया है और उनको आगे का पूछताच किया जाएगा सुकदेव सिंग गोगा मेड़ी की दोनों पत्नियों की तस्वीरें साथ साथ देखिए पहली तस्वीर में सुकदेव सिंग की दूसरी पत्नी शीला शेखावत है जबकि दूसरी तस्वीर में सोगदेव की तीसरी पत्नी सपना सोनी है सपना जहां सोगदेव के मौडर में किसी करीबी का हाथ बता रही है तो वहीं शीला का दावा है कि वो सोगदेव की तीसरी पत्नी को नहीं जानती है हैरानी की बाद तो ये है कि सोगदेव काफी वक्त से अपनी तीसरी पत्नी सपना सोनी के साथ जैपूर वाले घर में रह रहे थे जहां पांच दिसंबर पूनके हज़़ tecnología होई प्रोपर्टी का तो मुझे पता नहीं है अभी किसके नाम है सकुंतला जी के नाम पर है हाँ बताया जा रहा है कि सकुंतला जी के नाम पर मुझे बताते है थे ऐसे कि अभी तो सब कुछ सकुंतला के नाम ही है कुल मिलाकर सोगदेव मॉर्डर केस में अभी और भी बहुत से खुला से हो सकते हैं अब देखना होगा क्या हत्या क्या रोपी और क्या-क्या राज उगलते हैं अब दो शक्तिसगर में मुख्यमंत्री के नाम से परदा उठ गया दो राज्य बाकी हैं जल्द ही उनमें भी मुख्यमंत्री के नाम का इलान कर दिया जाएगा लेकिन असल लडाई साल दोहजाज़ाच चुनाव दावे तो यह किये जा रहे हैं कि कि दोहजारच चुनाव में बीजेपी 400 सीटे जीते गी इस दावे में कितना दंग है क्या ऐसा मुम्किन है कि बीजेपी दोहजारच चुनाव में 400 से ज्यादा सीटे ले पाए राजस्थान पलड़ गया मध्यप्रदेश पलड़ गया 36 गड़ पलड़ गया वहां आदिवासी सीएम चुनाव और अब क्या पलटेगी बीजेपी के किस्मत क्या दोहजार उन्निस और अब दोहजार चुवीस भी बीजेपी का होगा मोधी का होगा क्या 15 साल तक बीजेपी भारत पर लगातार राज करके सभी रिकॉर्ड थोड़ देगी इस बहुत बड़े मुकाफले के लिए बीजेपी तीन सूबों में विधान सभा चुनाव वाला टेस्ट पास कर चुकी है जमीन से जोड़े नेताओं को सीएम बनाया जा रहा है क्या तीनों राज्यों में बीजेपी तीन गुना कमाल करके दिखाएगी जमीन से जोड़े ने विए बीजेपी